का दिल धड़क नहीं रहा था, लेकिन छह मिनट के बाद उनका दिल दोबारा से धड़कने लगा। उसके बाद डॉक्टर ने देखा और कहा, ये अब कोमा में चले गए हैं। लेकिन हेल एल्ड्रॉयड छह दिन के बाद सातवें दिन कोमा से उठ गए। अब डॉक्टर्स ने हेल एल्ड्रॉयड की हालत को देखकर कहा कि ये कभी अपने पैरों पर चल नहीं पाएँगे, क्योंकि उनकी ग्यारह हड्डियाँ टूट चुकी थीं। अब हेल एल्ड्रॉयड ने सोचा, मेरे पास दो रास्ते हैं। पहला कि मैं अपनी हालत पर रोता रहूँ और बोलूं कि मेरे साथ ही ऐसा क्यों हुआ, और दूसरा रास्ता यह है कि मेरे पास जो कुछ बचा है उसे साथ लेकर एक नई शुरुआत करूँ। लेकिन डॉक्टर्स ने तो यह बोला है कि मैं दोबारा कभी अपने पैरों पर नहीं चल सकूँगा। पर मैं इन डॉक्टरों की बात क्यों मानूं? ये वही डॉक्टर्स हैं जिन्होंने मुझे सात दिन पहले मरा हुआ घोषित कर दिया था और फिर एक कोमा पेशेंट घोषित कर दिया था। तो बस मुझे उनकी यही बात गलत साबित करनी है कि मैं अपने पैरों पर नहीं चल सकता। और दोस्तों, हेल एल्ड्रॉयड ने ऐसा ही किया। आज वे एक की नोट स्पीकर, एक बेस्ट सेलिंग ऑथर और एक अल्ट्रा मैराथन रनर भी हैं। उन्होंने कोमा से जागने के बाद जागने का सही मतलब लोगों को इस किताब के द्वारा सिखाया है, जिसका नाम है the miracle morning, जिसमें हेल एल्ड्रॉयड ने बताई हैं छह हैबिट्स जो आप सभी अपनी जिंदगी में लागू कर सकते हैं, जिनको उन्होंने नाम दिया है savers, S A V E R S, savers. Her letter का यहां पर अलग अर्थ है। पहला एस यानी साइलेंस। हम रोज सुबह उठते ही अपने दिमाग को फजूल के कामों में झोंक देते हैं। बस यही आपको नहीं करना है। आप अपने दिमाग को इतना शांत कर सकते हैं उतना शांत करें। उसके लिए आप ये चीजें अपना सकते हैं, जैसे मेडिटेशन। अगर आपको वो नहीं आता तो आप उसके लिए एक अच्छी सी मेडिटेशन बुक खरीद सकते हैं या उसकी ऑडियो बुक सुन सकते हैं। आप दिमाग शांत करने के लिए कर सकते हैं प्रार्थना, पूजा, या अगर आप मुस्लिम हैं तो नमाज, या केवल शांत रहने की कोशिश करें। दोस्तों, एस के बाद आता है ए। ए का मतलब है अफर्मेशन, यानी अपने आप से पॉजिटिव फॉर्म में कुछ कहना और बार-बार उसे दोहराना। आप अपना अफर्मेशन खुद बना सकते हैं। जो भी आप बनना चाहते हैं, जो भी आप हासिल करना चाहते हैं, वही अपना अफर्मेशन बनाएँ और अपने आप से वो बातें बार-बार दोहराएँ हर सुबह। आप ऐसी बातें दोहरा सकते हैं, मैं दुनिया में सबसे अच्छा इंसान हूं, मैं बहुत सुंदर हूं, मैं एक अमीर आदमी हूं, या कोई भी बात जो आप अपने आप से बोल सकें। उसके बाद आता है वी. वी से होता है विजुअलाइजेशन। अपने दिमाग में अपना लक्ष्य सोचें, एक चित्र बनाएँ। आपको अपने दिमाग में एक चित्र बनाना है। जो भी आप करना चाहते हैं, जो भी आप बनना चाहते हैं, चाहे वो सक्सेस हो, पैसा हो, प्रेम हो, कोई भी भाव, वही आपके माइंड में आना चाहिए और वैसा ही आप अपने आप को करता हुआ महसूस करें।
दोस्तों, एक बात समझ लें कि अफर्मेशन एक ऑडियो फॉर्मेट है और विजुअलाइजेशन एक वीडियो फॉर्मेट है। दोनों फॉर्मेट एक साथ जब मिल जाते हैं तभी आप इसका इस्तेमाल कर पाएंगे, जैसा कि आप लोगों ने मेरी पिछली वीडियो लॉ ऑफ अट्रैक्शन में भी सीखा होगा। तो आपको ये ज़रूर करना है। ऑडियो और वीडियो दोनों मिलके ही आपके माइंड को सही तरीके से मैसेज दे पाती हैं। अब बारी आती है ई की। ई का मतलब है एक्सरसाइज। दोस्तों, एक्सरसाइज एक बहुत अच्छी हैबिट है दोस्तों, पर यहां पर एक्सरसाइज का मतलब केवल जिम जाकर वेट उठाना नहीं है। आप योगा, एरोबिक्स या अपने शरीर को स्ट्रेच करके भी ये हैबिट पूरी कर सकते हैं। एक्सरसाइज हमें शारीरिक और मानसिक तौर पर तैयार करती है। और अब बारी है आर की, यानी रीडिंग। आप कोई मोटिवेशनल किताब जो आपको एक पॉजिटिव एनर्जी दे सके वो आप पढ़ सकते हैं। और सबसे बेहतर होगा कि आप एक धार्मिक ग्रंथ पढ़ें, इससे बेहतर कुछ नहीं है। ये आपका बिलीव और मजबूत करती जाएगी। और दोस्तों, आखिर में एस यानी स्क्राइबिंग या राइटिंग हम कह सकते हैं। अपने विचारों को लिखें, एक किताब लिखने की शुरुआत करें दोस्तों, या अपनी लॉग बुक बनाएं कि आपको कौन सा काम पहले करना है, कौन सा काम बाद में करना है, कौन सा काम आपको नहीं करना है। यह केवल अपने विचारों के बारे में लिखें, आपने अब तक क्या सीखा और आप आगे क्या करने वाले हैं। पर दोस्तों, एक बात याद रखें कि ये सभी काम, ये सभी हैबिट्स आपको आठ बजे से पहले पहले करनी है। सुबह आठ बजे से पहले आपको ये सारे काम निपटाने हैं, क्योंकि इस किताब का पूरा नाम है the miracle morning six habits that will transform your life before eight A M.